Welcome to my channel the Cricket Solutions. आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Amateur Cricketer जो होता है वो वीज़ा एप्लीकेशन uh, कैसे करता है अगर वो England जा रहा है Club Cricket खेलने के लिए। रूल तो uh, शायद से आपने मेरे पहले की वीडियोस में भी सुना होगा कि uh, आपको प्योर Amateur Cricketer होने के लिए you shouldn't have played state cricket और international level of cricket in last span of four years. तो सबसे पहली बात तो आपको इम्पोर्ट सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है the invitation letter from the club. तो जहां मैं बोलता हूँ कि invitation letter from the club, तो उसका मेन कंटेंट होना चाहिए कि आपका नाम, आपका पासपोर्ट नंबर, फिर फैसिलिटीज़ वो क्या दे रहे हैं। तो फैसिलिटीज़ में वहाँ उसमें मेंशन होना चाहिए लेटर में कि they are providing you with air fare, then visa fees, then local transport, food. तो ये एक uh, सबसे इम्पोर्टेंट अहम डॉक्यूमेंट है। उसके अलावा एडिशनल डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, वो पर्सनल भी होते हैं और क्लब के भी होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि पर्सनल में क्या-क्या लगता है, और ये वीडियो अंत तक देखिए क्योंकि कोई भी डॉक्यूमेंट आप मिस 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 नहीं करें, ऐसा मुझे लगता है। तो आप ये वीडियो जो है वो अंत तक देखें। तो पर्सनल डॉक्यूमेंट्स की जहाँ बात आती है, तो अगर आप स्टूडेंट हो तो आपका कॉलेज का आईडी लगेगा, फिर आपके पेरेंट्स की बैंक स्टेटमेंट लगेगी, इनकम टैक्स रिटर्न के पेपर लगेंगे, और अगर कोई प्रॉपर्टी पेपर्स वगैरह है तो वो अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हो, बट वो एड ऑन रहते हैं तो वो अगर नहीं आप डालेंगे तो भी चलेगा। पर उसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट है कि क्लब के डॉक्यूमेंट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो इन्विटेशन लेटर मैंने आपको बता दिया है, फिर आपकी टिकट बुकिंग जो है वो आपको बताना पड़ेगा। और एक चीज़ मैं भूल गया था एक्चुअली आपको बताने की, इनविटेशन लेटर में ये ज़रूर मेंशन हो कि आप रहने कहाँ वाले हो। तो इससे आपका फ़्लाइट की टिकट से आपने ये प्रूव कर दिया कि मैं ये डेट को जाऊंगा, ये डेट को आऊँगा। एकोमोडेशन का एड्रेस लेटर में मेंशनड है इनविटेशन लेटर में, तो आपने ये बता दिया कि आप रहने कहाँ हो, रहने वाले कहाँ हो और फैसिलिटीज़ क्या दे रहे हैं क्लब आपको। उसके अलावा एडिशनल डॉक्यूमेंट भी एक्चुअली आपसे इमिग्रेशन मांग सकता है यूके, वो है आपके क्लब की बैंक स्टेटमेंट। क्लब की बैंक स्टेटमेंट इसलिए कि उनको ये देखना होता है कि ये जो क्लब बुला रहा है, भले वो England and Wales cricket board से एफिलेटेड है, क्या उनके पास इतने पैसे अकाउंट में है कि वो आपका आने और जाने का और रहने का सब कुछ प्रबंध करके उसको पे कर सके आ, वो सारे फैसिलिटीज़ के लिए, इसलिए होता है। और आ, उसके साथ कभी-कभी एडिशनल डॉक्यूमेंट ये भी होती है कि काउंसिल का जो एक टैक्स होता है, एक क्लब, क्लब जो होता है, क्लब एक जो एक एंटिटी होती है वो एक पर्टिकुलर फॉर्म में रजिस्टर्ड होती है, तो उनके पास काउंसिल की टैक्स की रिसिप्ट भी होती है, तो यूजुअली वो भी आपसे मांगा जाता है। तो अगर मोटी-मोटी अगर मैं आपको बात बताऊं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे पहला इनविटेशन लेटर जिसमें सब कुछ मेंशन्ड हो, आप रहने कहाँ वाले हो, फैसिलिटीज़ क्या-क्या प्रोवाइड हो रही है, पहला वो। दूसरा आपके, अगर आप स्टूडेंट हो तो आईडी प्रूफ, और अगर आप वर्किंग हो तो आपके डॉक्यूमेंट लगेंगे लाइक बैंक स्टेटमेंट, फिर आपका आईटीआर, लगेगा उसके साथ। उसके साथ आपको लगेगी क्लब की बैंक स्टेटमेंट और काउंसिल टैक्स की रिसिप्ट। तो ये मोटे मोटे अगर मैं आप बात बताऊं तो ये डॉक्यूमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और वीज़ा कौन सा अप्लाई करना है, it's going to be standard visitor visa जो छः महीने के लिए वैलिड होता है। तो अगर आपको कोई भी सवाल हो कि आ, आ, जैसे बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि बिकॉज फर्स्ट क्लास प्लेयर के लिए गवर्नमेंट बॉडी एंडोर्समेंट ज़रूरी होती है तो एमेच्योर के लिए भी होती है क्या? तो एमेच्योर के लिए वो नहीं होती। तो अगर ऐसा कोई अगर आपके पास सवाल हो तो ज़रूर लिख के भेजिए कमेंट सेक्शन में और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं उसका जवाब दूं। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आया है तो उसे लाइक ज़रूर करिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you very much for watching this video. जय हिंद।